उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने नोएडा में Film City बनाने का ऐलान करने के बाद मानो राजनीतिक गलियारे में हलचल सी मच गई है। सीएम योगी के Mumbai दौरे को लेकर जहां Uddhav Thackeray ने ऐतराज जताया है, तो वहीं यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने भी योगी सरकार पर हमला करते हुए ट्वीट किया। अखिलेश ने अपने ट्वीट में कहा है कि बहुरंगी व बड़े मानसिक क्षितिज की उम्मीद रखने वाली फिल्म इंडस्ट्रीज आज की एकरंगी व संकीर्ण सोच वाली सत्ता के रहते कभी भी विकसित नहीं हो सकती। कल को ये लोग फिल्म के विषय, भाषा, पहनावे व दृश्य के फिल्मांकन पर भी अपनी पाबंदियां लगाएंगे। मान्यवर, अभिनय व भ्रमण छोड़ प्रदेश संभालें। वहीं Uddhav Thackeray ने सीएम योगी पर निशाना साधते हुए कहा कि कंपटीशन होना अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई चिल्लाकर या धमकाकर यहां के उद्योग को लेकर जाना चाहेगा तो मैं ये होने नहीं दूंगा। गौरतलब है कि CM yogi Adityannath ने Mumbai दौरा कर वहां की बड़ी हस्तियों के साथ मुलाकात की। उन्होंने कहा कि हम किसी का कुछ नहीं छीन रहे हैं। Mumbai की Film City Mumbai में ही रहेगी और यहां नोएडा में एक नई Film City खुलेगी। ये Film City जेवर एयरपोर्ट से छह किलोमीटर दूरी पर होगी और आगरा से मात्र एक घंटे की दूरी पर होगी। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में आए दिन किसी न किसी फिल्म की शूटिंग होती रहती है। सीएम योगी ने नोएडा में Film City बनाने की पहल की है, जो उत्तर प्रदेश के विकास में मील का पत्थर साबित होगी।